पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो जमकर वायरल हुआ जिसमें देखा गया कि नर्तकी को नचाया जा रहा है और उसी गाने पर एक युवक द्वारा पिस्टल लहराया जा रहा है। इस वीडियो के वायरल होते ही स्थानीय पुलिस की बेचैनी बढ़ी। पुलिस ने आगे की कार्रवाई भी शुरू कर दी। पर इस बीच इस मामले में एक नई बात सामने आ गई है। दरअसल जिस युवक पर पिस्टल लहराने का आरोप लगा है उसके पिता का साफ तौर पर कहना है कि वो पिस्टल खिलौने वाला प्लास्टिक का था और नृत्य संगीत के उस कार्यक्रम में नाटक खेलने के लिए उसी खिलौने वाले पिस्टल को दिखाया जा रहा है, जिसे किसी विरोधी ने मोबाइल में कैद कर राजनीतिक द्वेष में वायरल कर दिया है। क्योंकि जिस लड़के का नाम सामने आया है उसके पिता पूर्व मुखिया रह चुके हैं। आपको बता दें कि हमारा चैनल तो इस बात की भी पुष्टि नहीं करता है कि वायरल वीडियो में दिख रही पिस्टल असली है या खिलौने वाली नकली, पर इस पूरे मामले को आरोपी राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता बता रहे हैं। इस पूरे मामले में आपको बता दें कि मोतिहारी के कुंडवा चैनपुर थाने के तेलाहरा पंचायत के हीरापुर गांव में पिछले आठ नवंबर को यह वहां के पूर्व मुखिया जितेंद्र शर्मा के यहां बर्थडे पार्टी का आयोजन किया गया था, जिसमें ओर्केस्ट्रा का आयोजन किया गया था और उसी आयोजन में पूर्व मुखिया का बेटे के द्वारा हाथ में पिस्टल फायर करते का वीडियो वायरल हुआ। जब इस मामले में पुलिस ने संज्ञान लिया तो पूर्व मुखिया जितेंद्र शर्मा ने भी मोतिहारी एस पी को मेल कर अपना पक्ष रखा है, जिसमें उन्होंने मीडिया के सामने भी आकर कहा है कि वो पिस्टल प्लास्टिक की थी जिसे नाट्य रूपांतरण के दौरान यूज किया गया है। जितेंद्र शर्मा ने प्लास्टिक का पिस्टल भी मीडिया को दिखाया और कहा है कि किसी पर हमला दर्ज करने से पूर्व पूछताछ कर मामले की सच्चाई को जानना भी पुलिस का ही काम है। उन्होंने यहां तक कहा कि पुलिस जांच करे और उनका बेटा अगर गलती किया है तो पुलिस कार्रवाई कर सकती है, पर बगैर साक्ष्य के किसी पर कार्रवाई करना कितना जायज है।
मेरा नाम है जितेंद्र शर्मा। हमारे यहाँ पूजा का आयोजन किया गया था। उसके कल होके हमारा पोता का जन्मदिन था। उसके कल होके अब घर पर सांस्कृतिक कार्यक्रम का प्रोग्राम चल रहा था। उस प्रोग्राम में बहुत सारे लोग आए थे। अब वो प्रोग्राम में नाटक करने वाला लोग कहा कि कोई खिलौना दीजिए, सो थोड़ा इसमें अथी करना है। हमको कैसा खिलौना चाहिए? तो छोटा मोटा बंदूक टाइप का जो होता है वो दीजिएगा तब वो से हो जाएगा। तो प्लास्टिक के खिलौना हमारे पास था, बउआ गया घर से ले आके दे दिया। और वह ऊपर उठा के जो दे रहा था तो किसी ने फोटो खींच के उसको वायरल कर दिया। अब बदनामी करने के हम पूर्व मुखिया हैं, दो बार मुखिया रह चुके हैं, हमारे बहुत प्रतिद्वंदी हमारे पीछे लगा रहता है। यही सब कारण है कि हमको बदनाम करने के लिए, हमको इस साजिश में रखने के लिए झूठा मूठा केस लोग करवा दिया। हम एस पी साहब से गुजारिश है कि इसका जांच करा के एफ I R करे, उचित कार्रवाई करे। कुंडवा चैनपुर थाना घर पर हमारे गए थे, हमसे भेंट नहीं हुआ उनको।